Hello friends, welcome back to our channel. आज के वीडियो हम बात करेंगे प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना के तहत आपको मिलेगी पचास हज़ार तक की सब्सिडी। जहां दोस्तों सहाय मिलेगी आपको पचास हज़ार तक की आपको अगर ट्रैक्टर खरीदना है तो। दोस्तों आइए पूरी जानकारी हम जानते हैं इस वीडियो में। डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए, अप्लाई कैसे करना है और कौन कौन से पात्रता यहाँ पर रखी गई है, तो उसके बारे में हम पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो अंत तक बने रहिए। आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं लाइक का बटन दबा करके। तो दोस्तों यहाँ पर पीएम किसान ट्रैक्टर योजना 2021 के तहत यहाँ पर सबसे पहले तो देश के जो इच्छुक लाभार्थी है वो लाभ उठाना चाहते हैं तो आप प्रधानमंत्री ट्रैक्टर योजना 2021 के तहत अंतर्गत आप है वो आवेदन कर सकते हैं। जहाँ पर दोस्तों बहुत ही लाभदायी और आसानी होगी किसान भाइयों को खेती करने में। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा हम कह सकते हैं ट्रैक्टर योजना 2021 के तहत। तो अब सबसे पहले तो यहाँ पर योजना का नाम है वो प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना है, जिनके है वो केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई है और यहाँ पर लाभार्थी है वो देश के सभी किसान भाइयों रह चुके हैं। जहाँ पर दोस्तों उद्देश्य है वह किसानों को सब्सिडी प्रदान करना है। जहाँ जैसे कि आप लोग दोस्तों जानते हैं कि देश में बहुत ऐसे किसान भाइयों हैं जो आर्थिक रूप से बहुत ही गरीब है और वह कृषि करने के लिए कृषि यंत्र है वो खरीद नहीं पाते हैं और किसानों को खेती में सबसे ज़्यादा है और ट्रैक्टर की ज़रूरत होती है। जहां पर दोस्तों जिसमें उन्हें खेती करने के लिए काफ़ी परेशानियां सामने उठानी पड़ती हैं और इसी परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए प्रधानमंत्री ने श्री नरेंद्र मोदी जी ने बहुत ही अच्छा निर्णय लिया है। प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना 2021 में स्टार्ट हुआ है। जी हाँ दोस्तों, तो अब जान लेते हैं यहाँ पर इस योजना के अंतर्गत सभी किसान भाई है उठा सकते हैं और देश के किसानों को इस योजना के अंतर्गत नया ट्रैक्टर है खरीदने के लिए 20 से 50 टका सब्सिडी दी जाएगी, जो बहुत ही लाभ होगा। और दोस्तों यहाँ पर पीएम किसान ट्रैक्टर योजना 2021 में यहाँ पर है डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में ही रुपये आएंगे, जो सब्सिडी आएगी वो डायरेक्ट किसान भैया के उसके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में ही दिया जाए। और दोस्तों यहाँ पर इस योजना के जुड़ने वाले सभी किसान भाइयों है वो किसी कृषि यंत्र सब्सिडी में जुड़ना नहीं होना चाहिए और इस योजना के अंतर्गत एक परिवार में किसी एक सदस्य को ही आवेदन करना होगा, जिसमें दोस्तों देश की सभी महिलाओं भी है, किसान महिलाओं भी है वो भी आवेदन कर सकती है। जहाँ पर दोस्तों 2019 में और 20 में है वो महिलाओं को नहीं शामिल किया गया था, लेकिन 2021 में शामिल किया गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पीएम किसान ट्रैक्टर योजना 2021 के तहत यहाँ पर पात्रता क्या रखी गई है, तो सबसे पहले तो इस योजना का लाभ है वो देश के केवल किसान भाइयों ही प्रदान किया जाएगा और किसान भाइयों के पास है उतनी भूमि होनी चाहिए तभी आपको ट्रैक्टर के लिए सब्सिडी मिलेगी। आपके पास भूमि होनी बहुत ही आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर बात कर लेते हैं पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के तहत आपको डॉक्यूमेंट चाहिए तो कौन कौन से चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको आधार कार्ड, बाद में ज़मीन के कागजात, बाद में दोस्तों पैन कार्ड, पासपोर्ट या तो फिर आधार कार्ड भी चलेगा, ड्राइविंग लाइसेंस, बैंक अकाउंट की पासबुक और मोबाइल नंबर और एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आपको चाहिए डॉक्यूमेंट, इतने आपको ट्रैक्टर योजना के लिए आवेदन करने के लिए चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब बात कर लेते हैं कि आपको आवेदन कैसे करना है। तो कई ऐसे राज्य हैं जहाँ पर ऑनलाइन आवेदन किया जाता है और कई ऐसे राज्य हैं जहाँ पर ऑफलाइन आवेदन किया जा सकता है। तो आप स्क्रीन पर जो देख सकते हो वो ऑनलाइन आवेदन करना होगा आप सबको, जहाँ पर बिहार, गोवा, हरियाणा, मध्य प्रदेश या तो फिर महाराष्ट्र और ओडिशा पे आप बिलोंग करते हो तो आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। और अगर आप राजस्थान से बिलोंग करते हो तो आपको ई मित्रा का संपर्क करना होगा। और बाकी के सभी स्टेट्स को है वो अपने नज़दीक या किसी भी सरकारी शाखा में जाकर आप आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों प्रोसेस क्या है, तो प्रोसेस सबकी सेम ही रहती है। जहां पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा तो अपने किसी भी नज़दीक काफ़े में जाकर आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अगर आपको ऑफलाइन आवेदन करना है तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको अपने नज़दीकी सरकारी शाखा में जाकर फॉर्म ले लेना है और फॉर्म लेने के बाद आपको पूरा फिलअप कर देना है और फिलअप करने के बाद दोस्तों अप्लाई कर देना है। और I think one month के बाद आपके पास अपने डायरेक्ट बैंक अकाउंट में पचास हज़ार तक की सब्सिडी आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरह आपको अप्लाई करना है और कोई भी इश्यू आता है आप स्क्रीन पर हमारे मेल आईडी देख ही सकते हो, वहाँ पर आप मेल करके हमें बता सकते हो। और साथों साथ दोस्तों वीडियो पसंद आए हो तो यार वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो ऐसे ही नई नई सरकारी योजना की अपडेट्स लाता रहूँगा। Thanks for watching.